नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news। raj thackrey पिछले एक महीने से social media, media industry, WhatsApp, Facebook, इन तमाम जगहों पे सुर्खियों में बने हुए हैं। लेकिन पहले सिर्फ महाराष्ट्र तक, महाराष्ट्र तक तो थे और सोशल मीडिया तक ही थे, लेकिन अभी यूपी में इनको लेकर जो है खूब चर्चाएं हो रही हैं। पिछले एक हफ्ता से लेकर इस बात को लेकर बहस हो रही है कि raj thackeray ayodhya का दौरा करने वाले हैं, क्योंकि जो महाराष्ट्र में जो वो तहलका मचा रहे थे, से उनसे उनको तसफ़्फ़ी नहीं मिला है, यूं कहें कि सुकून नहीं मिला है, क्योंकि मुस्लिम और हिंदू के धर्म के नाम पर जो राजनीति, अ, करना है और जो अपनी पार्टी को चमकाना है वो अभी चमक नहीं पाया है, तो थोड़ी कमी है, इसको लेकर अयोध्या आने वाले थे। लेकिन साहब को जो है दिक्कत तब पहुंच गई जब bjp जो उनके पर्दे के पीछे ही काम कर रही थी वो नाराज हो गए। bjp के तरफ से जो है उनके सा-, सांसद ने खुलकर उनका विरोध किया। क्या विरोध किया है यही तो आपको समझना है, और उसके बाद इस खेल को समझना है कि raj thackeray को लेकर तमाम पार्टियां कर क्या रही हैं और क्या इसका कितना फायदा उठा रही हैं। चलिए पूरे मामले को समझते हैं। raj thackeray ने बयान दिया था लाउड स्पीकर को लेकर, ये हम लोग जानते हैं, और उन्होंने साफ शब्दों में कहा था कि अगर नहीं हटाए गए तो मस्जिद के सामने वो हनुमान चालीसा बजाएंगे। उन्होंने जो कहा उन्होंने किया भी, लेकिन अब raj thackeray फंस यहाँ गए हैं क्योंकि उन्होंने कहा अयोध्या आएंगे तो bjp के सांसद बृजभूषण, अ, शरण सिंह खुलेआम तरीके से कह रहे हैं भाई साहब पहले माफी मांग लीजिए, कहा कि आपकी जो दादागिरी है ना वो सिर्फ और सिर्फ, अ, महाराष्ट्र तक ही चलेगी, वो यूपी में चलने वाला नहीं है, क्योंकि यूपी में जो सबसे बड़ा अयोध्या में, अ, राम जन्मभूमि का जो निर्माण हो रहा है उनके रखवाले तो bjp वाले हैं साहब, बाकी तो हिंदू हैं ही नहीं। तो उन्होंने कहा कि देखिए आप, आप जो है हमारे मंदिर में दखल अंदाजी ना करें, क्योंकि इसके निर्माण के लिए, इसको बनाने के लिए, इसकी हिफाजत के लिए bjp, bjp वाले ने सब कुछ किया, तो आप बीच में कैसे आ सकते हैं। खेल यहीं नहीं रुकता, अभी पूरे खेल को समझिए आप। उसके बाद bjp वाले कहते हैं कि पहले माफी मांगिए उनके सांसद, और उसके बाद जब वो माफ कर देंगे तब आपकी एंट्री होगी सर अयोध्या में। अब इन दोनों में जो है कांटे की टक्कर हो रही है और इसी चीज को लेकर बहस हो रही है। एक तरफ raj thackeray झुकने वाले नहीं, इसको हमने देखा महाराष्ट्र में, और bjp वाले कह रहे हैं हम नहीं झुकेंगे यूपी में क्योंकि हम यहाँ के बॉस हैं। सब अपनी अपनी वाहवाही लूटने में, राजनीति रोटियां सेकने में एक दूसरे पे आरोप प्रत्यारोप तो कर रहे हैं, लेकिन अब देखना यही होगा आखिर में कि आखिर इन दोनों के जंग में हारता कौन है, जीतता कौन है, झुकता कौन है और उठता कौन है। लेकिन अपनी पार्टी चमकाने के लिए कोई किसी से कम नहीं है। फिलहाल इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहें spn9news। नमस्कार।